हेलो फ्रेंड्स आशीश यह फर सिंपल सूपिट टेक और इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला होगी कैसे आप अपने Realme 6 और Realme 6 Pro में आप्लिकेशन को लॉक कर सकते हैं या तो फिंगरप्रिंट सेंसर के थुरू या तो फेस उन्लॉक से या अगर आपको इसकी नोडिफिकेशन आपके मुबाइल पे तुरंत मिल जाए आई शुरू करते हैं अपने अप्लिकेशन लॉक को सेटप करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स पर और सेटिंग्स के अंदर आप खुझे प्राइविसी के अंदर जाए थोड़ा सा स्क्रॉल करिए और आपको मिलेगा app lock नीचे की तरफ, इसको आप प्रेस करिये और ये आपको set up करने बोलेगा privacy password, ये password जो है ये आपके lock password से दूसरा होना चाहिए और ये six digit password है, make sure करिये कि आप इसको कभी न भूले, और मालिज अगर आप भूल जाते हैं तो ये security question जरूर सेट कर दीजेगा, क तो अगर मान लीजे आप भूल जाते हैं, और बार बार गलत देते हैं, तो यह आप से recover करने के लिए कहेगा, इसको हम done कर देते हैं, और हम next जाते हैं, आप देख सकते हैं कि यह खुद ही recommend कर रहा है, set up applications को lock करने के लिए, बढ़ यहां हम सब को lock नहीं करेंगे, मैं सरिफ य जितरे भी application installed है, उसकी list है, अगर आपको सर्फ यह देखना है कि आपने कौन-कौन से application lock किया है, तो आप यहां पर show locked only पे जाईए, और आपको यह सर्फ वही दिखाएगा, जिसको आपने lock किया है, अब आप अगर इस पर tap करेंगे, तो यहां पर देख सकते हैं कि आपके पस दो option हा रहा है, एक तो locking का ही, enable password verification, दूसरा है, hide home screen icons, यानि कि अगर आप अपने application को hide करना चाहते हैं, मानलिजी आप PUBG बहुत खेलते हैं, और अपने बेटे से चुपाना चाहते हैं, या अपने father से चुपाना चाहते हैं, किसी से भी अगर आप चुपाना चाहते हैं, तो PUBG को lock करिएगा पहले, और हातों हात उसको hide कर दीजेगा home screen से, जब आप hide कर देंगे, तो एक access number आपको setup करना पड़ेगा, जो कि आप अपने call आप से जब आप उसको dial करेंगे, तभी आपको access मिलेगा, तो मैं access number भी setup कर देता हूँ, और ये ध्यान रखेगा, कि जो भी आप access number सेट कर रहे हैं, उसका starting और ending दोनों hash से होना चाहिए, और यही आपको dial करना है, तो आप इसको done कर दीजिए, जब आप hide करते हैं, तो आपको दो और amazing options मिलते हैं, पहला, don't display in recent task, यानि कि अगर आप application स्विच कर गए, तो यह automatically recent task से gap हो जाएगा, दूसरा, इस app से आपको कोई भी notification नहीं मिलेगी, यानि कि अगर आपको PUBG के notification बहुत आते हैं, तो वो यहाँ पे नहीं आएगा, अब हम back करते हैं, और photos के app है, जिसको हम लोगों ने सिर्फ lock किया है, Facebook का app है, जिसको हम लोगों ने hide किया है, अब मैं आपको demo दिखाने से पहले दिखाता हू जो मैंने hash start और hash end के बीच में जो चार्ड डिजिट का number डाला था, यह उसको change करने का option है, यह है option third वाला, जो है no verification until screen off, यानि कि अगर आपने एक बार unlock कर दिया, तो जब तक आप phone lock नहीं करते हैं, तब तक आपके वो applications unlocked ही रहेंगे, थोड़ा risk ही है, तो आप चाहे तो इ demo, आपने notice किया होगा कि यहाँ पर Facebook का icon gab हो चुका है, अब मैं एक बार search करके भी देख लेता हूँ कि Facebook मुझे मिलता है कि नहीं मिलता है, Facebook का application नहीं मिल रहा है यहाँ जो कि बहुत अच्छा है, मुझे याद है कि Redmi कि में जब MIUI 11 में में try कर रहा था, तो उसमें वो search में available जो कि disappointing है, अब हम photos का application launch करेंगे और देखते हैं क्या होता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर password मांग रहा है, तो इसको मैं 101210 देता हूँ और यह unlock हो गया, एक बार यह unlock हो गया, उसके बाद मैं multitasking में जाओंगा, तो यह मुझे इसका preview नहीं दिखा रहा है, तकि आपक WhatsApp पे apply करते हैं, तो आपका WhatsApp का chat इसमें नहीं दिखेगा, अब जो इसको tap करेंगे, तो आप से ही कम से कम password नहीं मांग रहा है, अब अगर मैं इसे lock करता हूँ, वापस unlock करता हूँ, और यहाँ पर password डालता हूँ, तो यह automatic unlock हो गया, अब हम खुशते हैं अपना Facebook वाला app, गय कहा हो, तो आपको यह करना है, कि hash 1012, जो भी आपने access code दिया था, उसको दबाईए, और यह pop-up करेगा आपके hidden applications को, दो application देख रहे होगे, हमने हाला कि एक ही hide किया था, एक है private safe, दूसरा है Facebook, प्राइवेट से basically आपको files को hide करता है, फेस्बुक का application launch करते हैं, यह हो गया, फेस्बुक का application launch, अब अगर मैं इसे minimize करता हूँ, और multitasking में जाता हूँ, तो Facebook का आप कहीं भी नहीं है, इसका मतलब किसी को भी नहीं पता चलेगा, कि आपने actually Facebook का आप launch भी किया था, यह setting हमने configure की थी, इसलिए यह हो रहा है, अब जो last thing है कि आप अपने fingerprint या face से कैसे lock unlock क इसको on कर दीजे, मैंने इसमें face configuration नहीं किया है, इसी के कारण मुझे यहाँ पे use face unlock for app lock नहीं मिल रहा है, अब अगर मैं जाता हूँ, मैं phone lock कर रहा हूँ एक बार, इसको unlock कर देता हूँ, और अगर मैं photos का app launch करूँगा, तो यहाँ पे मुझे fingerprint यूज करने को कह रहा है, औ अब अगर मैं अपना hidden app फोलता हूँ, और facebook में जाता हूँ, तो यह automatically launch हुआ, क्यों, क्योंकि मैंने अभी अभी इसको verify किया था, अपने fingerprint को verify किया था, तो ध्यान दखिएगा कि एक बार आपने एक application को unlock कर दिया, तो सारे application unlock हो जाते हैं, अगर आप चाहते हैं कि एक application unlock करन नहीं हो, तो उसके लिए no verification until screen off को off कर दीजेगा, यह जवाब कर देंगे, तो हर application के लिए यह आप से fingerprint, face unlock या password मांगे, तो दोस्तों इस तरह से आप अपने Realme 6 और Realme 6 Pro में applications को hide कर सकते हैं, और lock unlock कर सकते हैं, fingerprint sensor से, या password से, या face unlock से, अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा, और अपने दोस्तों के दाद शेयर करेगा, देखने के लिए धन्यवाद